नमस्कार मेरे किसान भाइयों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर जानकारी से भरी एक और बहुत ही खास वीडियो में। किसान साथियों, ज़ीरो दो सौ अड़तीस गन्ना प्रजाति ने किसान को बहुत लाभ पहुँचाया, लेकिन पिछले दो तीन सालों से इस प्रजाति में रोगों का इतना ज़बरदस्त अटैक आया है कि किसान बहुत परेशान है। स्प्रे करते करते किसान परेशान हो गए, लेकिन इसके रोग खत्म होने का नाम नहीं लेते। पिछले साल टॉप बोरर ने सारा गन्ना बर्बाद कर दिया, लेकिन इस साल टॉप बोरर की जगह रेड रोट ने ले लिए। किसान साथियों, खेत के खेत खराब हो गए। वैसे तो इस साल का जो सीजन है उसमें बहुत ज़्यादा बरसात हुई और इस बरसात के कारण भी गन्ना बहुत ज़्यादा सूखा है किसान का। पानी बहुत ज़्यादा दिनों तक भरे रहे खेतों में, जिस वजह से भी गन्ना खराब हो गया। लेकिन किसान साथियों, ये आपको मैं सच्चाई बता रहा हूँ कि इस साल टॉप बोरर से ज़्यादा गन्ना रेड रोट खराब कर रही है। रेड रोट यानी लाल सड़न रोग, और ज़ीरो दो सौ अड़तीस गन्ना प्रजाति में ये रोग सबसे ज़्यादा है। या मैं यूँ कहूँ कि जितनी भी अब और अन्य प्रजातियां हैं उनमें ये रोग बिल्कुल नहीं है, लेकिन ज़ीरो दो सौ अड़तीस में ये रोग भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से फैलता जा रहा। पहले तो ये रोग केवल उन क्षेत्रों में था जहाँ पे जल भराव की स्थिति रहती है, लेकिन अब पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी गन्ना किसान इससे परेशान होने लगे हैं। कई किसानों ने मुझे वीडियो भेजी, मनोज भाई देखो लाल लाल हमारा गन्ना पड़ने लगा, लाल लाल सारी पत्तियां हो गई एकदम से, ये क्या बीमारी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि लाल सड़न रोग की क्या पहचान है और शुरुआती अवस्था में अगर हम इसका उपचार कर ले तो हम अपने गन्ने को बचा सकते हैं, क्योंकि इसका नाम कैंसर रोग भी है। किसान साथियों, कैंसर जैसे कि एक ऐसी बीमारी है, अगर लास्ट स्टेज पे पता चले तो रोगी को नहीं बचाया जा सकता। इसी तरीके से अगर हम इसकी सही समय पे पहचान कर लें और इसका सही उपचार करें तो हम अपने गन्ने को अभी बचा सकते हैं। और किसान साथियों, इसका उपाय केवल ये है कि हमें ज़ीरो दो सौ अड़तीस को बदलना ही पड़ेगा और कोई उपाय नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं आपको इसकी पहचान बताता हूँ, उसके बाद हमें क्या करना चाहिए अगर आपके खेत में ये रोग शुरुआती अवस्था में आ चुका है तो। चलिए चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। किसान भाइयों, ये गन्ना देख के आपको लग रहा होगा कि ये ठीक है, इसमें कोई ऐसी खास बीमारी नहीं है, लेकिन इसमें रेड रोट के शुरुआती लक्षण हैं। अभी मैं थोड़ा अंदर जाके आपको पहचान करवाने की कोशिश करता हूं और किसानों को कहता हूं कि अगर आपको भी अपने खेत में इस प्रकार की पत्तियां, इस प्रकार का खेत दिखाई दे तो आप समझ जाएं कि ये फंगस जनित रोग है, ये रेड रोट की पहली स्टेज है। ये देखिए किसान भाइयों, इसकी सारी पत्तियां नीचे की, ये देखिए ये इस प्रकार की हो चुकी हैं और सारे खेत में ही इसी प्रकार का हाल है। ये देखिए किसान भाइयों, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं और ये एक खेत में नहीं, कई खेतों में इसी प्रकार का हाल हो चुका है। ये देखिए किसान भाइयों, थोड़ा आगे चलता हूं।
ये देखिए किसान भाइयों, ऊपर की, ऊपर तक ये पत्तियाँ बिल्कुल पीली पड़नी स्टार्ट हो चुकी हैं। ये देखिए किसान भाइयों, ये जो लक्षण है, ये किसान भाइयों रेड रोट के लक्षण है। ये इसकी पहली स्टेज है। अगर हम इस स्टेज पे ही इसका उपचार कर दें तो किसान साथियों गन्ने को बचाया जा सकता है, लेकिन अगर इससे लेट हो जाए, दूसरी जब ये सड़ना शुरू हो जाता है बिल्कुल अंदर से हमारी जो पोरी है गन्ने की वो लाल पड़नी शुरू हो जाती है, तब इसको नहीं बचाया जा सकता। चाहे आप कोई सी भी दवा इस पे स्प्रे कर लेना, उस टाइम पे कोई भी इलाज इसका नहीं है। किसान भाइयों, पूरे खेत में केवल ये एक ही हिस्सा है, लगभग एक बीस से करीब ये ज़मीन है जिसमें ये लक्षण इस खेत में दिखाई दे रहे हैं। तो इसका इलाज क्या है? इसका इलाज है केवल दवा। आपको बहुत सारी चीज़ें यूट्यूब पे मिल सकती हैं कि इसमें फिटकरी डाल दो, इसमें आप नीला थोता डाल दो, लाभ पहुँचा सकती हैं ये चीज़ें। लेकिन अगर शुरुआती अवस्था इस प्रकार की है किसान भाइयों, तो देर ना करते हुए इसमें आप सिजेंटा कंपनी की एम स्टार दवाई का स्प्रे करें। 200 ml प्रति एकड़ इस दवाई को लेना है किसान भाइयों, बिल्कुल ये आपकी जो समस्या है खेत में उसको वहीं पे रोक देगी। इसके अंदर दो साल्ट हैं, एजिक्सोस्ट्रोबिन और डाईफेनकोनाजोल। ये दोनों साल्ट सभी प्रकार की फंगस पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देते हैं, लेकिन गन्ने में खासकर रेड रोट पे केवल और केवल यही दवा बहुत ही अच्छा रिजल्ट हमें देती है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो carbendazim मैनकोजेब का जो घोल आता है, जिसको हम आमतौर पे भी इस्तेमाल करते हैं, उस दवा के भी लगातार 15-15 दिन के अंतराल पे 2-3 स्प्रे अगर कराएँगे तो आपके खेत में ये समस्या रुक जाएगी। लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा किसान भाइयों, इसको शुरू में ही समझ के रोक देना है तो ये रुक जाती है, और अगर ये फैलनी शुरू हो जाए तो पूरा का पूरा खेत लेके बैठ जाती है, गन्ना बिल्कुल सूख जाता है, उसके अंदर जो चीनी की मात्रा है वो ख़त्म हो जाती है, और किसान भाइयों वेट भी गन्ने का बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो अगर आपके खेत में इस प्रकार की स्थिति है, ऊपर की पत्तियाँ बेवजह देखिए किसान भाइयों सारी की सारी पीली पड़ना शुरू हो गई है, तो ये रेड रोट की निशानी है। इस साल कई मेरे किसान साथी ये कह रहे थे कि भाई जीरो दो सौ अड़तीस को तो ऐसे ही कह रहे थे, इसमें कोई रोग नहीं है, इस बार फिर इसने तो रिकवरी कर ली, बहुत अच्छा ये जा रहा है। किसान साथियों ऐसा बिल्कुल नहीं है, इस गन्ना बीज में बहुत ज़्यादा परेशानी बन चुकी है, जिस कारण से इसके रोग बिल्कुल नहीं जाते। आपको मैं बताऊँ, शुरू से अब तक गन्ना ठीक चल रहा था, लेकिन बरसात का जो ये सीजन रहा, इसके बाद एकदम से इसमें टॉप बोरर का भी बहुत ज़बरदस्त अटैक आया। इस समय पे सभी के खेतों में टॉप बोरर आके भी जा चुका है, जिन्होंने दवाइयां कर रखी थी उनके खेत भी नहीं बचे। इतना ज़बरदस्त अटैक लास्ट में आया और एक अटैक ही हमारी सारी की सारी फसल को बर्बाद करके चला जाता है। किसान भाइयों, चाहे 10 क्विंटल गन्ना बीघे में कम निकल जाए, लेकिन ऐसी तो हो बीज जिसका आसानी से प्रबंधन कर सके। किसान भाइयों, अब बात आती है कि ये फैलती क्यों है और आती कहाँ से है। आपको मैं बताऊँ, ये खेत में ही रहती है, लेकिन जैसे इसको सही, इसके अनुकूल तापमान और उमस मिलती है, ये एकदम से एक्टिवेट हो जाती है। ऐसा लगेगा कि दो तीन दिन पहले आपका खेत बिल्कुल सही था, एकदम से ही पीली पत्तियाँ पड़ना शुरू हो जाती है। बचाव ये कहा जाता है कि बुआई के समय पे हमें सही खेत से बीज लेना चाहिए और बुआई करते समय हमें अपने गन्ने टुकड़ों को ज़रूर ट्रीट करना चाहिए। लेकिन ऐसा देखा गया है कि ट्रीट करने के बावजूद भी और अच्छे खेत से बीज लेने के बावजूद भी ये रोग बहुत तेज़ी से फैल जाता है कई खेतों में और ऐसा ही इसमें भी हुआ है किसान भाइयों। इसमें कोई भी ऐसी स्थिति नहीं थी कि भाई कहीं रेड रोट है या कुछ है, लेकिन ऐसा तीन चार खेतों में हो गया एकदम से ही और एक हफ़्ते के अंदर ही ऐसा है। और कई किसानों के मुझे फ़ोन भी आए, वीडियो भी आई, ऐसा उनके साथ भी हो रहा है। तो किसान भाइयों, कुछ इस ज़ीरो दो सौ अड़तीस में बीमारियों का प्रकोप बहुत ज़्यादा भी है, जिस वजह से इसमें ये समस्याएँ फैल रही है। और आपको मैं बताऊँ, मेरे ही गाँव में कई सारे किसानों ने मुझसे भी कहा कि भाई ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ये क्या कारण है? तो किस, क्योंकि हमारे इस क्षेत्र में बिल्कुल भी रेड रोड का प्रकोप अब तक कहीं पे भी नहीं देख, देखने को मिल रहा था। लेकिन इस साल बरसात ज़्यादा हुई, टॉप बोरर थोड़ा सा कम आया तो अब रेड रोड ने घेर लिया। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि इस गन्ना बीज में बहुत ज़्यादा परेशानी बन चुकी है। जैसे तेरह दो सौ पैंतीस है, पिछले साल इस पर बहुत सारे आक्षेप लगाए जा रहे थे, ऐसा है वैसा है। इस साल सबके पास अच्छा खड़ा है, कोई भी गन्ना बीज में ऐसा रोग नहीं आ रहा और प्रोग्रेस भी अच्छी है किसान भाइयों। और भी कई सारे अच्छे अच्छे बीज है जिनका चुनाव आप कर सकते हैं और हो सके तो इसको छोड़ने की कोशिश करें, इसको चलाना बिल्कुल मूर्खता है अब। और एक चीज़ मैं लास्ट में और कहूँगा कि जिनके खेतों में ऐसी स्थिति है वो तो बच जाएगा, लेकिन अगर किसी का गन्ना सड़ना शुरू हो गया और बहुत बुरे हालात हैं तो जितना क्षेत्र सड़ चुका है उसको बाहर निकाल दो, तब आप दवाई का ट्रीटमेंट करो, नहीं तो ये सारे खेत में हवा पानी सब तरीके से फैलता है। और शुरुआती अवस्था में तो अगर आप चाहें तो carbendazim मैनकोजेब जैसे मैंने बताया, इन दवाओं का भी जल्दी जल्दी थोड़ा सा स्प्रे लगवाएँगे तो भी आपका काम चल सकता है। लेकिन अगर आप ये कहें कि इसके लिए ख़ास दवा कौन सी है, तो मैंने ये जो साल्ट बताए हैं ये आप ख़रीद सकते हैं। आ, कई नाम से बाज़ार में आपको मिल जाएँगे, लेकिन मैंने एम स्टार जो बताया इसके अंदर ये दोनों है, आप चाहें तो इसको भी ख़रीद सकते हैं। धन्यवाद।